तो हम प्रॉपर डिस्कशन कर लेते हैं। देखो अभी du एग्जामिनेशन के गाइडेंस आई है, गाइडेंस में financial management में कुछ भी चीज़ें चेंजेस नहीं करी है। तो financial management में हर एक यूनिट में देखो आपके कितने चैप्टर्स होते हैं, पाँच चैप्टर हो, पाँच यूनिट होते हैं। हर एक यूनिट में आपके पाँच होते हैं, तीन, चार और ये पाँच, ये पाँच यूनिट। सबसे पहले मैं बात करता हूं यूनिट वन का। तो पढ़ना कैसे है वो भी मैं बताऊंगा, पहले मैं आपको यूनिट समझा दूं। यूनिट वन है आपका थ्योरी का, और इसी के अंदर दूसरा चैप्टर आ जाता है टाइम वैल्यू ऑफ मनी। लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट का कहना होता है sir time value of money तो हमारी किताब में है ही नहीं, तो इसी चैप्टर को बोला जाता है हमारा मैथमेटिक्स ऑफ फाइनेंस के नाम से जाना जाता है। यूनिट नंबर टू आ जाओ, यूनिट नंबर टू है हमारा capital budgeting. Capital budgeting unit number two है हमारा कैपिटल बजटिंग। सर बुक के अंदर कैपिटल बजटिंग को दो पार्ट में डाला हुआ है, कैपिटल बजटिंग टेक्निक के नाम से है वो एक, और एक इंट्रोडक्शन के नाम से डाला हुआ है। तो ये दोनों मिला के एक ही चैप्टर होता है, बस इसके अंदर दूसरा चैप्टर नहीं है कोई भी देखा जाए। तीसरा यूनिट है हमारा, जिसको इस यूनिट को हम फाइनेंशियल डिसीजंस के नाम से भी जानते हैं, जिसमें माना जाता है हमारा, मान लो ये थर्ड चैप्टर हो गया, फोर्थ चैप्टर है आपका लीवरेज, फिफ्थ चैप्टर है आपका यहाँ पे cost of capital, six chapter है आपका ईबीआईटी, और सेवन चैप्टर जो अभी चल रहा था कैपिटल स्ट्रक्चर। ये कुछ हमारे चैप्टर है यूनिट नंबर थ्री में। देखा जाए तो यूनिट नंबर थ्री सबसे बड़ा है एक तरीके से, जो कि हमने खत्म कर लिया है इसको। इसके बाद आगे देखा जाए तो आ जाइए यूनिट नंबर फोर पे। सबसे सिंपल यूनिट नंबर फोर जो कि हम अगली क्लास में स्टार्ट करेंगे, डिविडेंड पॉलिसी।
डिविडेंड पॉलिसी जो चैप्टर नंबर आठ हो गया आपका, चैप्टर नंबर आठ। लास्ट यूनिट है हमारा वर्किंग कैपिटल, यूनिट फाइव। इसके अंदर काफी सारे चैप्टर्स हैं। Number one working capital, simple chapter है, कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है। नंबर दो ऑपरेटिंग साइकिल, सिंपल चैप्टर है। नंबर थ्री ऑपरेटिंग साइकिल के बाद number three cash management, number four receivable management, number five inventory. तो ये सारे ना ज्यादा इसमें बस कैश मैनेजमेंट थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है और एक रिसीवेबल मैनेजमेंट, बाकी सारे आपका सिंपल है। तो ये पाँच यूनिट आपके गिवन है। अगर मैं आपके इसी को weightage के टर्म्स में भी अगर मैं बता दूँ तो मैं weightage के टर्म्स में बता देता हूं आपको, दो मिनट दीजिए। हाँ जी, weightage भी मैं लिख देता हूं। मैं प्रॉपर du के अकॉर्डिंग weightage लिख रहा हूं। इस वाले पहले वाले को जो weightage दिया गया है वो टेन मार्क्स। आप जो भी मैं मार्क्स यहाँ पे लिख रहा हूं उसको 90 परसेंट मान लीजिएगा, क्योंकि आपका 90 का पेपर आने वाला है। पहला है हमारा टेन मार्क्स का, जो कि टीवीएम और थ्योरी वाला पॉइंट बनता है। उसके बाद हमारा ये 25 मार्क्स, तो आप देखेंगे weightage काफी ज्यादा है हमारा कैपिटल बजटिंग का, 25 मार्क्स। इसके बाद हमारा ये 30 मार्क्स, जो weightage du ने ऑफिशियली अनाउंस किया हुआ है उसके अकॉर्डिंग बता रहा हूं। इसके बाद ये 15 मार्क्स और ये हमारा 10 मार्क्स, नहीं सॉरी 20 मार्क्स। 15 के बाद ये हमारा 20 मार्क्स। कहाँ गए, कहाँ गए, कहाँ गए लाइव वाले बच्चे? ठीक है, तो आप देखिए मार्क्स के डिस्ट्रीब्यूशन के हिसाब से चलें तो कौन सा चैप्टर ज्यादा इंपॉर्टेंट है, you can understand कि आप खुद ही पता लगा सकते हैं कि भैया ये है।
ये सबसे बड़ा चैप्टर है, थर्टी मार्क्स का, हम पूरा का पूरा कंप्लीट कर चुके हैं ऑलमोस्ट। इसके बाद डिविडेंड पॉलिसी 15 मार्क्स का आता है और बहुत सिंपल सा है, ये तीन दिन में खत्म हो जाता है। एक दिन वॉल्टर, एक दिन गॉर्डन, एक दिन एमएम, तीन अप्रोचेस है, तीनों अप्रोचेस एक एक दिन में खत्म हो जाते हैं। ये 20 मार्क्स का, इसके अंदर मोस्ट फ्रिक्वेंटली क्वेश्चंस जो आपके एग्जाम में आता है ये वाला आता है, ठीक है। कैपिटल बजटिंग में लास्ट में रखता हूं, जैसे कि आपको दिख रहा है कि भैया मार्क्स 25 है तो ऑब्वियस सी बात है एकदम हल्का फुल्का तो चैप्टर होगा नहीं, इसके अंदर कुछ ना कुछ तो रहेगा, इसलिए मैं लास्ट में, बाकी प्री रिकॉर्डेड डाला हुआ है मैंने। सर अब हमें कैसे स्टडी स्टार्ट करना है, ये तो हो गया आपका एग्जाम weightage, आप समझ लीजिए इस बात को, आपका पेपर इसी पैटर्न पे पूरा का पूरा डिसाइडेड है। आपको सबसे पहले जो चैप्टर करना चाहिए that is करना चाहिए लीवरेज। मैं हर बार लीवरेज इसलिए बोलता हूं क्योंकि यहां पे आपको कंट्रीब्यूशन, फिक्स कॉस्ट, बहुत सारी चीजों को पता चल जाता है कि केडी क्या होता है इस तरीके से लाइक। दूसरा आप करेंगे ईबीआईटी, बिल्कुल सिमिलर सा चैप्टर है इसमें। तीसरे नंबर पे आप करेंगे कॉस्ट ऑफ कैपिटल, इसके अंदर आपको केडी, केई, केपी ये सब चीजों की बेसिक जानकारी हो जाती है जो कि आने वाले चैप्टर में यूज होता है। इसके बाद आपको करना होता है सर वैल्यू ऑफ फर्म। बहुत बच्चे कहते हैं सर वैल्यू ऑफ फर्म कहाँ है हमारा सिलेबस में, तो वैल्यू ऑफ फर्म आपके सिलेबस के अंदर theory of capital structure and leverage value of firm के नाम से जाना जाता है। नंबर पांच पे हर बच्चों को मैं कहूंगा कि आप करें वर्किंग कैपिटल। जो अभी स्टार्ट नहीं किया है तो वो ज्वाइन कर सकते हैं, जितने भी आपके फ्रेंड है उनको बता सकते हैं सर कि आप अगर, क्योंकि financial management का पेपर आपका डेढ़ से दो घंटे में अटेम्प्ट हो जाएगा अगर आपको आता हो, अगर आपको नहीं आता तो आप पेपर अटेम्प्ट ही नहीं कर पाओगे। नंबर छह पे आप करिए ऑपरेटिंग साइकिल। नंबर सात पे करिए आप इन्वेंट्री। देखिए चैप्टर कितने सारे हैं। नंबर आठ पे करिए आप यहाँ पे मैनेजमेंट, रिसीवेबल मैनेजमेंट। नंबर नौ पे आप करिए कैपिटल बजटिंग। नंबर दस पे करिए आप कैश मैनेजमेंट, सॉरी नंबर दस पे करिए आप time value of money. Number ग्यारह पे लास्ट में करिए कैश मैनेजमेंट।
अब इसमें से किसमें से हंड्रेड परसेंट क्वेश्चंस पूछे ही पूछे जाएंगे वो भी बता दूं मैं आपका। देखिए लीवरेज में से हंड्रेड परसेंट आएगा, कॉस्ट ऑफ कैपिटल में से हंड्रेड परसेंट आएगा, वर्किंग कैपिटल में से हंड्रेड परसेंट आएगा, इसके बाद कैपिटल बजटिंग में से हंड्रेड परसेंट आएगा, इसके बाद टाइम वैल्यू ऑफ मनी में से आएगा। ये वो चैप्टर पे मैंने टिक कर दिए, इस बार आपके एग्जाम में इस चैप्टर में से तो क्वेश्चन आना तय है। अब सर जिस पे टिक नहीं करे ईबीआईटी ऑप्शंस में मिलेंगे आपको ये। इसके बाद सर वैल्यू ऑफ फर्म ये भी आपको ऑप्शंस में अवेलेबल हो जाएगा। तो जो पार्ट मैंने टिक किया है वो आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आएगा। सर इन्वेंट्री थ्योरी पूछा जाता है, बहुत कम चांसेस है कि आते हैं। सर कैश मैनेजमेंट बहुत रेयर केस है, तो जो बच्चा भी स्टडी कर रहा हो तो मैं सबसे पहले सजेस्ट करूंगा कि आप पहले उन चैप्टर को स्ट्रांग कर लीजिए जिसमें से पेपर आना पक्का है। उसके बाद उस चैप्टर की तरफ बढ़ेंगे आप जो चैप्टर में से पेपर आ भी सकता है नहीं भी आ सकता है। बच्चे सबसे बड़ी मिस्टेक क्या करते हैं, वो सबसे पहले यूनिट नंबर वन से स्टार्ट करते हैं। यार बुक क्योंकि दिखता है तो बुक में हम पहले ही चैप्टर से स्टार्ट करेंगे, यहाँ पे उनका इतना टाइम खराब हो जाता है और टाइम वैल्यू ऑफ मनी में थोड़ा कॉम्प्लिकेशन आ जाता है तो वहां पे घबरा जाते हैं, उस टॉपिक को छोड़ते हैं, वो दूसरे चैप्टर दूसरे चैप्टर पे आ जाते हैं, चलिए यार दूसरा यूनिट स्टार्ट कर लें, जो कि अपने आप में मैंने बोला बहुत बड़ा यूनिट है और बहुत कॉम्प्लिकेशंस हैं इसके अंदर। तो बच्चा ये करता है, इसको करते करते बच्चा बोलता है यार financial management समझ में नहीं आ रहा। मैंने कहा कि भैया पहले आप इस इस सीक्वेंस में चलेंगे ना तो आपका financial management बहुत अच्छे से स्टार्ट भी होगा और खत्म भी हो जाएगा। तो जो बच्चा अभी अभी लेटेस्ट ज्वाइन किया है जिस बच्चे ने, तो उनको इसी स्ट्रेटेजी से पढ़ना है और बाकी मैं बीच बीच में आपको गाइड करता रहूंगा कि किस किस तरीके से आपको पढ़ना है। अगर को आपका कोई फ्रेंड है, कोई भी अगर ज्वाइन करना चाहता है तो ज्वाइन कर सकता है और उसको भी इसी फॉर्मेट में ही पढ़ना होगा। तो मैंने होपफुली आपको समझ में आया होगा। अगर किसी को कोर्स ज्वाइन करना है तो कल लास्ट डेट है, कल तक ज्वाइन कर सकता है। थ्री डबल नाइन का कोर्स है आपका इसमें। तो मैंने तो सभी बच्चों को ये बता दिया, बताइए किसी बच्चों का और भी कुछ कंसर्न है तो बताइए, लाइव वाले बच्चे।